हेलो बच्चों।
तुझे नींद ना आए, तुझे चैन ना आए, कोई जाए जरा ढूंढ के लाए। प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व कर रहे हैं, जल्दी से कैसे सॉल्व कर रहे हैं, सारे क्वेश्चंस कैसे सॉल्व कर रहे हैं, टाइम पे कैसे सॉल्व कर रहे हैं। हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आप सभी को ये चिंता सताने लगी होगी जैसे जैसे बोर्ड एग्जाम्स नजदीक आ रहे हैं, आपको ये लग रहा होगा मैं कैसे करूंगा, how will I answer all the questions on time, and specially periodic classification of elements. ये चैप्टर बड़ा जरूरी है। मैंने आपको समझाया है कि ये चैप्टर सिर्फ class 10th में ही नहीं बल्कि क्लास 11th और 12th में आगे जाकर ये कितना काम आने वाला है। Students, I hope you remember and you know that one of the most important chapters of class 10 chemistry is this chapter. Periodic classification of elements बहुत जरूरी है। Board examination point of view में इसकी वेटेज भी काफी ज्यादा है। तो आज का लेक्चर मैं आपके लिए लेके आई हूं क्वेश्चन सॉल्विंग पर। क्या अप्रोच होनी चाहिए जब हम पीरियोडिक classification ऑफ एलिमेंट्स इस चैप्टर के क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, क्या-क्या जानकारी हमें पहले से होनी चाहिए। बेसिक क्वेश्चंस भी बहुत बच्चों को मुश्किल लगते हैं, कैसे सॉल्व करूं मुझे नहीं पता चलता। ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने में आ गई हूं बच्चों। सो चलिए फिर हम जल्दी से NCERT questions को सॉल्व करने की राह पर चल पड़ते हैं। सो जब NCERT questions को सॉल्व करना हो या एक चैप्टर के किसी भी प्रकार के कहीं से भी, चाहे वो इंटरनल क्वेश्चन हो, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हो, सब्जेक्टिव हो, ऑब्जेक्टिव हो, any question when you have to answer, first thing to do is recollect what you have studied in this chapter. तो जल्दी से छोटा सा क्विक रिवीजन कर लेते हैं और जान लेते हैं कि हमने पीरियोडिक classification ऑफ एलिमेंट्स में क्या-क्या किया। सो बच्चों, आप सभी को ये बात याद होगी कि कैसे अलग-अलग एलिमेंट्स जो इस दुनिया के हैं वो क्लासिफाई किए गए एक प्रॉपर सिस्टमैटिक ऑर्डर में, और क्या बना, फाइनल सक्सेसफुल अटेम्प्ट बना हमारा periodic table, long form of periodic table जिसे हम कहते हैं, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल जिसे हम कहते हैं। पर क्या जल्दी से एक ही गो में ये बन गया था? नहीं नहीं, बहुत मेहनत लगी। पहले डोबर्नियर ने कोशिश करी और फिर न्यूलैंड्स ने अपनी हाथ आजमाया और फिर बारी आई मेंडलीव्स की। मेंडलीव काफी कारगर साबित हुआ, बट उसमें भी कुछ कमियां निकली। तो फिर सक्सेसफुल और वो अटेम्प्ट जो हम सब याद रखते हैं और जिसे फॉलो करते हैं वो है हमारा हेनरी मोजले का modern periodic table, long form of periodic table जिसे हम कहते हैं। उन्होंने एलिमेंट्स को अरेंज करा, S block, P block, D block, F block elements में अरेंज कर कर एक फाइनल गोमर एलिमेंट्स को अरेंज कर दिया गया। S, P, D, F block elements आए और एक प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में मेंडलीव की जो सक्सेसफुल अटेम्प्ट में कमियां रह गई थी उन्हें दूर करते हुए हेनरी मोस्ले ने long form of periodic table का रचना की। बच्चों, इस long form of periodic table को सीखना बहुत जरूरी है। अब आप बोलोगे 118 एलिमेंट होते हैं मैम, सारे याद करें क्या? अरे बच्चों, सारे याद नहीं करने पर ये कहाँ प्लेस्ड हैं, कैसे प्लेस्ड हैं, क्या इनकी प्रॉपर्टीज है, वो तो जाननी पड़ेगी ही ना, है ना बच्चों? So I hope you all remember that how you have studied periodic table. बच्चों, पीरियोडिक टेबल में से जब सवालों के जवाब देने पड़ते हैं ना, तो सबसे पहली चीज हमें ये पता होना चाहिए कि जो हमारा long form of periodic table है, modern form of periodic table, modern periodic table जिसे बेसिकली हम कहते हैं, उसमें ग्रुप्स कितने हैं और पीरियड्स कितने हैं, राइट? सो ग्रुप्स बताइए कितने हैं बच्चों? वोट करने की उम्र क्या है? 18। सो 18 ग्रुप्स। और हफ्ते में कितने दिन होते हैं? 7 दिन होते हैं, 7 पीरियड्स। और 118 एलिमेंट्स को इन 18 ग्रुप्स और 7 पीरियड्स में अरेंज किया गया है। और अगर ब्लॉक्स की बात करें तो एस पी डी एफ, इन 4 ब्लॉक्स में हमारे एलिमेंट्स को अरेंज कर दिया गया। You remember this, right? And periodic table के हर एक एलिमेंट की प्लेसमेंट जानना मुश्किल है पर नामुमकिन नहीं। सो चलिए इस मुश्किल काम को आसान कर दिया जाए। सो स्टूडेंट्स, class 10th के क्वेश्चंस को आंसर करने के लिए आपको first group, second group, thirteenth group, fourteenth group, fifteenth group, sixteenth group, seventeenth and last but not the least eighteenth group, in groups के एलिमेंट्स की जानकारी अगर आप रख लोगे तो आपके 90% क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। सो, याद है आपको, ट्रिक भी सिखा रखी है मैंने, जल्दी से याद कर लिया जाए। फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट्स होंगे हलीना की रब से फरियाद, राइट स्टूडेंट्स? हलीना की रब से फरियाद। और फिर अब हाइड्रोजन के बाजू वाला स्पेस छोड़ेंगे, आगे बढ़ेंगे और सेकेंड ग्रुप के एलिमेंट्स लिखेंगे। बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी। Remember this, right? Moving on to thirteenth group. बताइए थर्टींथ ग्रुप में क्या है? बैंगन, आलू, गाजर इन थैला। Remember, right? Fourteenth group हमारा कार्बन, बड़ा प्यारा कार्बन आता है यहाँ पर। कार्बन, chemistry सर गिव्स संकी प्रॉब्लम्स, याद है ना? चलिए moving on to the fifteenth group. बताइए फिफ्टींथ ग्रुप में क्या आएगा? बताइए बताइए। न्यूजीलैंड, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, सब भिखारी। बड़ा आसान है ये तो, लोगों को काफी पसंद भी आया था। Moving on to the sixteenth group, उससे टेपो।
And then seventeenth group हमारे प्यारे हैलोजेंस। फिर कल बारात आई अतुल की, फिर कल बारात आई अतुल की। And then came our inert gases, noble gases, he never arrived. कर देंगे जीरो पे run out. You remember this? ये आइडिया आपको रहेगा बच्चों तो आपके पीरियोडिक टेबल के काफी सारे सवाल आप आसानी से आंसर कर लोगे। अब आप बोलोगे मैम बस क्या ये एलिमेंट्स पता हो तो बात बन जाएगी क्या? नहीं भाई, कुछ और चीजें भी है जो जाननी है। इनकी पीरियोडिक प्रॉपर्टीज क्या है बच्चों? वो पीरियोडिक प्रॉपर्टीज को जानना जरूरी है। पीरियोडिक प्रॉपर्टीज को हम जानेंगे और उनमें से सबसे पहली, सबसे प्यारी, सबसे जरूरी है वैलेंसी। नाइन्थ में सीखा था इसके बारे में, हाँ या ना? वैलेंसी का क्या होगा, वैलेंसी होती क्या है, ग्रुप में क्या होगा, पीरियड में क्या होगा, ये जानना जरूरी है। Then atomic size is very important. Okay students, atomic size, radius, atomic radius पे डिपेंड करेगा ना साइज, और ग्रुप में क्या होगा, पीरियड में क्या होगा पता होना चाहिए, हाँ या ना? एंड देन हमारी आयोनाइजेशन एनर्जी, राइट? और फिर बारी आती है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की। And number five will be electronegativity. क्या होगा बच्चों? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। ये बेसिक चीजें तो आपको पता होनी ही चाहिए बच्चों, ओके? ये हमें पता होनी चाहिए, इनके मतलब और ग्रुप में क्या होगा, ट्रेंड्स में, ठीक है, ट्रेंड पता होना चाहिए, ग्रुप में क्या होगा और पीरियड में क्या होगा। जब आपको इतनी जानकारी होगी, अब देखिएगा सवाल कैसे चुटकियों में करने हैं। इसके बाद भी एक अप्रोच जरूरी है और वो अप्रोच मैं आपको सिखाने वाली हूँ। Let's answer some important questions of periodic classification of elements. ये बेसिक आइडिया अपने को है, तो चलिए आगे बढ़ लेते हैं और पहले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। ध्यान से देखिए क्वेश्चन को, ये एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। Okay, let's read the question properly, see all the options, use our mind, think wisely and select a correct answer. चलिए सवाल पढ़ लेते हैं। देखिए, which of the following statements is not a correct statement? दोबारा हमें करेक्ट स्टेटमेंट नहीं चुनना, गलत स्टेटमेंट चुनना है भाई। Which of the following statement is not a correct statement about the trends when going from left to right across the periods of periodic table? Trends के बारे में जानकारी जरूरी है। पिछला लेक्चर देख लोगे तो ट्रेंड्स की सारी जानकारी मिल जाएगी, कोई कंफ्यूजन हो तो दोबारा देख लीजिएगा, ठीक है। सो ट्रेंड्स के बारे में जब बात हो रही है तो चार स्टेटमेंट दे रखे हैं और चारों में से गलत कौन सा ढूंढना है। चलिए शुरुआत करते हैं। पहला, the elements become less metallic in nature. Metallic character पढ़ा था हमने, है ना। और हमने ये जाना था कि कैसे लेफ्ट हैंड साइड में मेटल्स होते हैं, राइट हैंड साइड में नॉन मेटल्स होते हैं, बीच में होंगे metalloids. I hope you remember this thing. Left hand side metals, right hand side non metals और बीच में होते हैं मेटलॉइड्स। ये बात याद है, अच्छे से याद है। अब हम ग्रुप और पीरियड, कितने ग्रुप है? 18 ग्रुप है। पीरियड्स कितने हैं? 1 2 3 4 5 6 7। ये पिक्चर दिमाग में होनी चाहिए, हर सवाल आंसर होगा बच्चों। चलिए, ग्रुप और पीरियड्स के ट्रेंड्स को याद रखना जरूरी है ना। अपने को देखते हैं क्या-क्या ट्रेंड्स का जिक्र कर रखा है। पहला, the elements become less metallic in nature. क्या कहा गया है यहाँ पर? लेस मेटालिक इन नेचर। सही बात है। पीरियड में जब यहाँ से हम जाते हैं मेटल मेटल मेटल, फिर धीरे धीरे नॉन मेटल आने से पहले मेटलॉइड आ जाता है और फिर आखिर में जाके नॉन मेटल आ जाता है, हाँ या ना? तो ये बात तो बिल्कुल सही है। Elements become less metallic in nature जैसे जैसे हम पीरियड में आगे बढ़ते हैं। बहुत बढ़िया। अगला, the number of electrons increases. बिल्कुल 1 2 3 4 इंक्रीज होगा, फिर डिक्रीज भी होगा, तो ये बात भी ठीक है, पहले इंक्रीज होगा। आगे देखो, the atoms lose their electrons more easily. ये बात कुछ समझ आई? टेढ़ी सी लग रही है मुझे। The atoms lose their electrons more easily, ऐसे कैसे एटम इलेक्ट्रॉन्स लूज करेंगे भाई? हाँ जी, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज है या नहीं है, कम है या ज्यादा है, इस बात पे डिपेंड करेगा। पीरियड में जब हम धीरे-धीरे एलिमेंट्स की तरफ आगे बढ़ते हैं तो बच्चों ये बात गलत प्रूव होती है। ओके, देखिए ऑप्शन डी देख लेते हैं, ये अपने माइंड में आ गया है पर ऑप्शन डी भी चेक कर लेते हैं। The oxides become more acidic. Oxides acidic तो होंगे ही obviously. Metallic oxides, basic oxides, acidic oxides, non metallic oxide, ये जो बातें हमने सीखी थी याद है कि नहीं? बस वो वाली बात है, तो फोर्थ ऑप्शन भी ठीक है। तो अब ऑप्शन सी गलत लग रहा है अपने को, तो इसका आंसर क्या होगा? Option C. C is not a correct statement. क्यों भाई? The atoms lose their electrons more easily, ये स्टेटमेंट दे रखा है। अगर हम लेफ्ट से राइट जाते हैं तो मेटालिक कैरेक्टर डिक्रीज होगा। क्या डिक्रीज होगा? मेटालिक कैरेक्टर डिक्रीज होगा। अगर मेटालिक कैरेक्टर डिक्रीज होगा तो फिर नॉन मेटालिक कैरेक्टर क्या होगा? इंक्रीज होगा। सिंपल सी लॉजिक है। So hence the tendency to lose electrons वो भी डिक्रीज हो जाएगी। तो उल्टी बात कह रखी थी वहां पे, हाँ है ना? सो ये बात हम समझ गए हैं and I hope there is no confusion at all. Right students, आगे बढ़ जाइए। अगला सवाल देखें, बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है ये। Element X forms a chloride with formula XCl2, मतलब XCl2 बनाना है। एक एलिमेंट X है जो क्लोरीन से मिलके XCl2 बनता है, मतलब X Cl. Chlorine की वैलेंसी माइनस वन है, इसकी प्लस टू वैलेंसी होगी, तभी XCl2 बन पाएगा, हाँ या ना? बिल्कुल। तो हमें एक ऐसा एलिमेंट देखना होगा जिसकी वैलेंसी प्लस टू हो। क्या हो? Plus two. सिंपल सी बात है, एक ऐसा एलिमेंट ढूंढ लो जिसकी वैलेंसी प्लस टू। ठीक है, देख लेते हैं ऑप्शंस, देखिए क्या है, ध्यान से क्वेश्चन पूरा पढ़ लीजिएगा। XCl2 के बाद which is a solid, solid भी है, it has high melting point, X would must, X would most likely be in the same group of the periodic table as, यहाँ पे ये कह रहे हैं कि जो X है वो कौन से ग्रुप में, कौन से एलिमेंट के ग्रुप में होगा। सिंपल सी बात है, along the group valency remains same. इन सभी एलिमेंट्स में से जिस एलिमेंट की वैलेंसी टू होगी उसी के ग्रुप में ये एलिमेंट X आ जाएगा। तो देख लीजिए सारों एलिमेंट्स में से वैलेंसी देखनी है अपने को। सोडियम की वैलेंसी क्या है बच्चों? प्लस वन। कैसे पता चला? इलेवन है इसका atomic number, two eight one. Outermost shell में वन इलेक्ट्रॉन है तो वैलेंसी भी वन होगी, तो ये तो हो ही नहीं सकता। अगली बारी है मैग्नीशियम की। मैग्नीशियम में देखते हैं, मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर है ट्वेल्व, टू एट और टू। नंबर टू, वैलेंसी क्या है? टू। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? साफ नजर आ रहा है वैलेंसी इसकी भी टू है, तो आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं है। एल्यूमिनियम की थ्री है, वो तो साफ नजर आ रहा है, right. So students, magnesium should be the answer. Yes, absolutely, magnesium is the answer. Magnesium की वैलेंसी प्लस टू है, सीएल की वैलेंसी माइनस वन है, M G C L two तो फॉर्म हो ही जाएगा, हाँ है ना। कोई और एलिमेंट भी ले लो आप जिसकी वैलेंसी टू ही है, हाँ है ना, और आसानी से यही फॉर्म होगा बच्चों। बेटा मांगे बेरिलियम ले लो आप, एक्स बेरिलियम हो सकता है कि नहीं? बिल्कुल हो सकता है, B E C L two form होगा, हाँ है ना। सो समझ गए इस सवाल का जवाब, राइट स्टूडेंट्स? वैलेंसी टू है तो हमें उस हिसाब से बात करनी है। Let's move forward now to the next question. ये थोड़ा ध्यान से, इस क्वेश्चन में फाइव बिट्स है। कितने बिट्स है? फाइव बिट्स है। ये एग्जाम में फाइव मार्क क्वेश्चन बन के आ सकता है बच्चों। हमारे बोर्ड एग्जाम में ऐसे सवाल आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। तो सवाल को पढ़िए, हर बिट को ठीक से आंसर कीजिए। And let's start. First question, which element has, पहले बिट को देखते हैं, two shells, both of which are completely filled with electrons. दो शेल होने चाहिए, दोनों ही शेल्स फुल फिल होने चाहिए। ऐसे एलिमेंट का नाम बताओ जिसमें दो शेल हो, मतलब के शेल और एल शेल दोनों भरे हुए होने चाहिए। तो के शेल में दो, टू इलेक्ट्रॉन्स भर दिए, एल शेल में आठ इलेक्ट्रॉन भर लिए भाई, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ।
ऐसा एलिमेंट टू और एट, मतलब इलेक्ट्रॉन्स कितने होंगे? दस। एटॉमिक नंबर टेन, मतलब फर्स्ट ट्वेंटी एलिमेंट्स में कौन सा एलिमेंट? नियॉन। कौन सा एलिमेंट बच्चों? Neon, right. I hope you remember this. दोनों शेल्स फिल्ड है ना इसमें, ठीक है, इसका आंसर नियॉन होना चाहिए। ओके, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन टू एट और टू, टू एट टू, ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होनी चाहिए। तो बताइए, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दे दी है आपको, सिर्फ और सिर्फ उस एलिमेंट का नाम बताना है। फर्स्ट ट्वेंटी एलिमेंट्स का ऑर्डर पता होना इसीलिए ज्यादा जरूरी है बच्चों, ऐसे सवाल आराम से हो जाएंगे। एटॉमिक नंबर पता है, एलिमेंट का नाम ऐसे आसानी से याद आ जाएगा। याद कीजिए कैसे, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium. Number twelve पे आता है मैग्नीशियम। यहाँ पर टू प्लस एट प्लस टू बन जाता है ट्वेल्व, और ये बनेगा हमारा एलिमेंट होगा मैग्नीशियम। हाँ है ना, आसान है ना सवाल। अगला देखिए, a total of three shells with four electrons in its valence shell. Total कितने शेल होने चाहिए? तीन, और वैलेंस शेल में इलेक्ट्रॉन कितने होने चाहिए? चार। तो बनाओ भाई ऐसा, एक शेल, दो शेल, तीन शेल। पहले में दो, दूसरे में आठ, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, और हमारा जो अगला शेल होगा वो होगा चार। सो बच्चों सिंपल है, ये बिना बनाए भी बना सकते हो आप। क्या करेंगे, two eight four, eight plus two ten, ten plus four fourteen. दोबारा से फर्स्ट ट्वेंटी एलिमेंट्स का जिक्र करो, नंबर फोर्टीन पे जो एलिमेंट आया वो आंसर इसका होगा, हाँ या ना। तो बच्चों इन तीनों क्वेश्चंस के आंसर्स चेक कर लेते हैं जो हमने सोचे। पहले का आंसर क्या था? बिल्कुल सही था, नियॉन। क्या है आंसर? नियॉन। दोनों शेल्स फिल्ड है। दूसरे का आंसर मैग्नीशियम, हाँ या ना, मैग्नीशियम एटॉमिक नंबर ट्वेल्व से हमने आसानी से इसको आंसर कर दिया। और बच्चों उस एलिमेंट का नाम जिसमें टू एट और फोर होंगे उसके शेल्स में, वो एलिमेंट होगा फोर्टीन नंबर पर। और फर्स्ट ट्वेंटी एलिमेंट्स में जो फोर्टीन नंबर पर है क्या है? सिलिकॉन। क्या है बच्चों? Silicon. It has total three shells and it follows this order of electrons, है ना, शेल्स में इस ऑर्डर में इलेक्ट्रॉन्स प्लेस्ड है। चलिए अच्छा, ऑप्शन डी और ई, ये दोनों क्वेश्चंस भी तो करने हैं, डी बिट और ई बिट। चलिए डी बिट क्या है? A total of two shells with three electrons in its valence shell. ये भी बहुत आसान है, टू शेल्स होने चाहिए, ओके, वैलेंस शेल में तीन होना चाहिए, simple, two plus three five. Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, क्या बन जाएगा? बोरॉन इसका आंसर हो जाएगा। बहुत आसान है ये। अगला देखिए, twice as many electrons in its second shell as in its first shell. बहुत इंटरेस्टिंग है, इंग्लिश जिसको बेसिक आती है वो सवाल समझ जाएगा और आंसर भी दे देगा। ध्यान से सुनिए, कितने होने चाहिए electrons? Twice as many electrons in its second shell as in its first shell. मतलब फर्स्ट शेल में जितने हैं ना उसके ट्वाइस होने चाहिए सेकंड शेल में, मतलब दो दूनी चार, टू टू जार फोर। सो टू टू ज़र फोर है तो पहले शेल में के में टू और एल में चार। तो बताइए कौन सा एलिमेंट है ऐसा? हमारा प्यारा carbon. Carbon and its compounds में सीखा था, हाँ या ना? कार्बन का एटॉमिक नंबर सिक्स एंड उसके शेल्स में पहले शेल में दो, अगले शेल में चार, हाँ या ना? चलिए इनके आंसर्स चेक करते हैं, हमने सही सोचा है कि नहीं? बिल्कुल सही सोचा है। देखिए ऑप्शन डी है boron, option sorry E bit है कार्बन। इजी है ना बच्चों, आराम से हो गया। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ जाते हैं। चौथा सवाल है, बड़ा आसान है, कंफ्यूज नहीं होना है। देख लीजिए, What property do all elements in the same column of the periodic table as boron have in common? सवाल समझ आया? बोरॉन जहां पर है, है ना, बोरॉन जहां पर है उस कॉलम में कौन सी प्रॉपर्टी है जो सभी एलिमेंट्स के सेम होगी? समझ आया? अच्छा, अगर समझ नहीं आया तो दोबारा समझ लो। बोरॉन एक एलिमेंट है, पीरियोडिक टेबल में जिस कॉलम में वो आता है उन सभी एलिमेंट्स में क्या चीज कॉमन होगी? ठीक है, देख लेते हैं। इसको आंसर करने के लिए ये याद करना जरूरी है कि हमारा बोरॉन कौन से ग्रुप में आता है। याद कीजिए, फर्स्ट में नहीं आता, सेकंड में नहीं आता, थर्टींथ में आता है क्या? बैंगन आलू गाजर इन थैला, ये हमारा बैंगन बोरॉन ही तो है, राइट? सो हमें क्या करना होगा, ये कौन से ग्रुप में है? थर्टींथ ग्रुप में है। तो थर्टींथ ग्रुप की लाइन क्या थी? बैंगन आलू गाजर इन थैला। याद रखना ये बात, क्या थी? बैंगन आलू गाजर इन थैला। ये हमारा बोरॉन है, ठीक है। यहां पर ये पूछा जा रहा है what property do all the elements in the same column of the periodic table, column मतलब हमारा ग्रुप, हैव इन कॉमन। बताइए बताइए, एक ग्रुप के सारे एलिमेंट्स की वैलेंसी सेम होती है, इन सभी की वैलेंसी थ्री होगी। कितनी होगी? थ्री होगी। इसकी वैलेंसी बन जाएगी हमारी थर्टीन ग्रुप में होने की वजह से प्लस थ्री। तो यही आंसर होगा इसका, ठीक है। अगला सवाल देखें, what property do all elements in the same column of the periodic table as fluorine have in common? Boron हो गया, अब फ्लोरिन की बारी है। फ्लोरिन बताओ कौन से ग्रुप में आता है? बताओ बताओ। फ्लोरिन सुनते याद आने चाहिए हैलोजेंस, फिर कल बारात आई अतुल की। इसमें आ गया हमारा फ्लोरिन और ये हैलोजेंस हैं। इनमें क्या कॉमन होगा? सिंपल सी बात है, सबकी वैलेंसी सेम होगी और वैलेंसी कितनी होगी? माइनस वन। यही बात लिखनी है बेटा। देखिए लिखिए कि नहीं, आंसर्स में चेक करवा देती हूं मैं आपको। All the elements in the same column as boron have the same number of valence electrons, they all have the valency three. Same चीज यहां पर, यहां पर वैलेंसी माइनस वन हो जाएगी, हाँ है ना? इजी है बच्चों, कोई दिक्कत तो नहीं है इसमें। चलिए फिर अगले सवाल की तरफ बढ़ लेते हैं, देखते हैं ये सवाल आपको मुश्किल लगेगा कि नहीं। Question number five, an atom has electronic configuration two eight seven. एक एटम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दे दी है, तो एटॉमिक नंबर क्या होगा? जल्दी से गिनती करो भाई। दो और आठ दस, दस और सात सत्रह।
ये बात इजी है, पहचान ली हमने। फर्स्ट ट्वेंटी एलिमेंट्स में याद करो कि सत्रहवां एलिमेंट कौन सा है, याद कर लो, कर लो जल्दी से, बताइए बताइए कौन सा बनने वाला है, सोचिए। क्लोरिन चेक करेंगे, गेस करो आप तब तक, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सवाल देखते हैं, करना क्या है हमें, ये करना है what is the atomic number of this element. अरे आंसर तो पहले का मिल ही गया, सिंपल, तीनों को ऐड कर दिया, तीनों शेल में जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है मिल गया मुझे मेरा एटॉमिक नंबर। अगला सवाल, to which of the following elements would it be chemically similar? कौन से एलिमेंट से केमिकली सिमिलर होगा ये, चलो देख लेते हैं। एटॉमिक नंबर्स आर गिवन, चार एलिमेंट्स हैं, उनके एटॉमिक नंबर दे रखे हैं, हमें बस ये देखना है कि वो किससे सिमिलर है। कैसे करें भाई बताओ, सिंपल सी बात है, सबकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लो, ठीक है। दो और पांच, एटॉमिक नंबर से पता है ना अपने को, इलेक्ट्रॉन्स कैसे फिल करते हैं शेल्स में, ये भी हम जानते हैं। फर्स्ट शेल में टू, सेकंड शेल में आठ, फिर आठ, पता है ना, बस यही करना है, आठ। आ, यहाँ पे हो गया नाइट्रोजन सेवन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब बारी आई फ्लोरिन की, टू और सेवन, है ना। अगला देखो fifteen, two eight, eight plus two ten और फिर वाया फाइव, फिफ्टीन, है ना। पांच इलेक्ट्रॉन हो गए कि नहीं, एटॉमिक नंबर सेटिस्फाई कर दिया हमने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से। आगे बढ़ो, आर्गन हमारा इनर्ट गैस है भाई ये, दो और आठ दस और दस और आठ अट्ठारह, सबका लिख दिया। अब बस मैच करना है कि पहले वाले के जैसा कौन सा है। देखो पहले वाले में आउटरमोस्ट शेल में सात इलेक्ट्रॉन है, इन सभी में देख लो आउटरमोस्ट शेल में सात इलेक्ट्रॉन कहाँ है, नाइट्रोजन में है नहीं है, फ्लोरीन में है बिल्कुल है, फास्फोरस में नहीं है और आर्गन में नहीं है। तो इसका आंसर क्या बन जाएगा, फ्लोरीन। क्या बन जाएगा बच्चों, फ्लोरीन। समझ रहे हो कि नहीं आप बात को, बहुत बढ़िया। नाउ आंसर वही है जो हमने सोचा, सबके आंसर्स रिटर्न फॉर्म में बेटा मैंने आपको दिए हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। One of the most interesting and for few students most difficult question. Question को पढ़िए, मजे लेके कीजिए, जल्दी आंसर आ जाएगा। चलिए फिर सवाल पढ़ते हैं। मुश्किल लग सकता है पर मुश्किल है नहीं, ध्यान से सुनोगे अगर। देखिए, the position of three elements A, B and C in the periodic table are shown below. तीन एलिमेंट दे रखे हैं ए बी सी, कौन है क्या है पता नहीं है। ग्रुप सिक्सटीन नजर आ रहा है, ग्रुप सेवनटीन नजर आ रहा है, उनमें ए बी और सी है। चार सवाल दे रखे हैं, ठीक है, ए बी सी के बारे में चार सवाल दे रखे हैं। बच्चों जैसे ही आपको ग्रुप सिक्सटीन और ग्रुप सेवनटीन दे दिया गया है तो ट्रिक समझ में आएगी आपको। याद कर लो ग्रुप सिक्सटीन में कौन से एलिमेंट्स है और ग्रुप सेवनटीन में कौन से एलिमेंट्स है। याद कर लिया? ग्रुप सिक्सटीन में हमारा ऑक्सीजन से शुरू होगा, उससे टेपो, ठीक है। वेरास ग्रुप सेवनटीन में हमारे हैलोजन्स, फिर कल बारात आई अतुल की। देखते हैं क्वेश्चन में क्या पूछा है, एक एक करके ए बी सी डी सारे सवाल देखते हैं, पता करते हैं कि हमें जो जानकारी है उससे ये सवाल हो पाएंगे कि नहीं। चलिए पहला, state whether A is a metal और अ नॉन मेटल। ए मेटल है या नॉन मेटल बताना है। सोचिए, ए के बारे में जानकारी अपने को क्या है बच्चों? ए है ग्रुप 17 में। कहां पर है? ग्रुप 17 में। ग्रुप 17 में अगर ए है तो ग्रुप 17 कहाँ आएगा? एक से शुरू होते आते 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 18 के पहले 17 है, 17 तो बिल्कुल आखिर में है, तो आखिर में है तो याद आ गया होगा उस तरफ मेटल्स होते हैं, इस तरफ नॉन मेटल्स, तो इसका आंसर ए मेटल होगा, हो ही नहीं सकता भाई, नॉन मेटल है। ग्रुप 17 में हमारे हैलोजन्स है और हैलोजन सारे तो नॉन मेटल है, हाँ या ना? तो इसका answer state whether A is a metal और ए नॉन मेटल, इसका आंसर होगा नॉन मेटल, है ना। अगला सवाल, state whether C is more reactive और less reactive than A. Chemical reactivity पता होनी जरूरी है बच्चों आपको इस सवाल के लिए, जल्दी से आंसर करेंगे इसको, ठीक है। अगला सवाल, will C be larger और smaller in size than B. इसके लिए एटॉमिक साइज वाला कॉन्सेप्ट पता होना जरूरी है बच्चों, चिंता मत कीजिए, चार सवाल और रहते हैं बस, okay, don't worry, we have few questions, we will answer all of them. चिंता में काम करोगे तो होगा नहीं खत्म, ठीक है। तो जल्दी से इस सवाल को अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर डी देखो क्या है, which type of ion, cation और anion will be formed by element A. A क्या फॉर्म करेगा, कैटायन या फिर एनायन, ये अपने को बताना है, ठीक है। सारी चीजें ज्यादा मुश्किल नहीं है, बेसिक लॉजिक पता होगा तो हम कर जाएंगे, है ना। सो पहले वाले का सवाल तो हमने यहाँ देखते ही बता दिया कि ये मेटल है या नॉन मेटल, आंसर हमने बताया नॉन मेटल। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर जो रिएक्टिविटी की बात आ रही थी, C is less reactive than A, पता है क्यों? क्योंकि जब हम पीरियड में और ग्रुप की बात करें, ग्रुप में हैलोजन्स में रिएक्टिविटी क्या होगी, डिक्रीज होगी। क्या होगी बच्चों? डिक्रीज होगी। केमिकल रिएक्टिविटी वाली बात भी मैंने आपको सिखाई थी, है ना। ऐसे सवाल आते हैं जिसमें बच्चा गोलमोल हो जाता है, कंफ्यूज हो जाता है। बच्चों केमिकल रिएक्टिविटी वाली प्रॉपर्टी अगर हमें पता होगी तो ये सवाल आसानी से हो जाएगा। मैंने आपको बताया था कि केमिकल प्रॉपर्टी पीरियड में इंक्रीज होगी और ग्रुप में डिक्रीज, हाँ है ना। चलिए आगे बढ़िए। पिछला सवाल क्या था बच्चा? Question number C, will C be larger और स्मॉलर इन साइज? सी बड़ा होगा या छोटा होगा? सिंपल सी बात है, प्लेस देखो उसकी, सी बाद में आ रहा है, बी पहले आ रहा है, तो जैसे जैसे चलते चले जाएंगे साइज घटेगा या बढ़ेगा? बताओ बताओ, पीरियड में एटॉमिक साइज बढ़ेगा या घटेगा? बस उसी सवाल से आपको आंसर मिल जाएगा। बिल्कुल सही बात है, C will be smaller in size. पता है क्यों? क्योंकि बी जो जब मूव करेंगे ना, न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज हो जाएगा, and therefore electrons come closer to the nucleus, electrons come closer to the nucleus. देखिए सी और बी की प्लेसमेंट देखिए, इलेक्ट्रॉन्स नजदीक आ जाएंगे तो साइज छोटा होगा, है ना, और अगर ज्यादा दूर चले जाएंगे तो फिर बढ़ते नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बढ़ते चले जाएंगे तो बड़ा शेल्स और शेल्स की जरूरत पड़ेगी। तो सिंपल सी बात है, और आंसर समझ गए होगे, C will be smaller. Atomic radius, atomic size वाली बात है, पीरियड में क्या होता है पता है, तो इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगला सवाल, ए क्या बनेगा? कैटायन बनाएगा, एनियन बनाएगा। ए मतलब ग्रुप 17 मतलब हैलोजेंस। हैलोजेंस की वैलेंसी है माइनस वन, माइनस वन मतलब इलेक्ट्रॉन को यहाँ पर चार्ज माइनस वन है, वैलेंसी माइनस वन है। मतलब बच्चों सिंपल सा मतलब यहाँ पर ये है, यहाँ पर बेटा हमें ये बताना है कैटायन फॉर्म करेगा एनियन। बेटा नॉन मेटल्स क्या होते हैं? इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं, इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं। कैटायन फॉर्म करते हैं, एनियन फॉर्म करते हैं, ये बात पता होनी चाहिए, ठीक है। ये क्योंकि नॉन मेटल है बच्चों, it will form an anion. Metals are electropositive in nature, non metals are electronegative in nature. Negative charge होगा तो एनियन ही तो फॉर्म करेगा, है ना बच्चों। चलिए आगे बढ़िए अगले सवाल की तरफ, क्वेश्चन नंबर सेवन। बहुत आसान है, चिंता मत कीजिए, सवाल को पढ़िए। Nitrogen and phosphorus belong to group 15 of the periodic table. ठीक है, दो एलिमेंट दे दिए, nitrogen phosphorus. New Zealand, Pakistan, Australia, group 15, बिल्कुल सही कहा इन्होंने, बता ही दिया ये तो ग्रुप 15 में। फिर हमें क्या करना है? हमें ये करना है write the electronic configuration of these two elements. इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखो, ठीक है भाई लिख देंगे। फिर और क्या करें? Which of these will be more electronegative? Electronegative क्या होगा, कौन सा ज्यादा होगा, ये पता करना है। इलेक्ट्रोनेगेटिव क्या होता है पता होगा तो बता देंगे कौन सा कम है कौन सा ज्यादा है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का ट्रेंड पता होगा तो आंसर सामने है हमारे। चलिए सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख देते हैं नाइट्रोजन की, फास्फोरस की। सिंपल, नाइट्रोजन एटॉमिक नंबर सेवन है तो टू और फाइव आ गया। यहाँ पर फास्फोरस की पंद्रह तो टू एट और फाइव आ गया। आउटर मोस्ट शेल में साफ नजर आ रहा है पांच इलेक्ट्रॉन ही है, दोनों सेम ग्रुप में है ना, इसलिए है ना। सो अब अगर हम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की बात करें तो बच्चों जब हम ग्रुप की बात करें ना, nitrogen is more electronegative than phosphorus, क्योंकि वो पहले ऊपर आता है ऑर्डर में, नाइट्रोजन ऊपर आता है ना पहले, वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी धीरे धीरे डिक्रीज हो जाएगी ना बच्चों। क्यों डिक्रीज होगी? सिंपल सी बात है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज का खेल है सारा। चार्ज, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा होगा तो उनको रोक के रखेगा, कम होगा तो निकल लेंगे ना वो, वही वाली बात है, ठीक है। सो बच्चों सेम चीज है यहाँ पर। सो यहाँ पर valence electrons move away from the nucleus and the effective charge decreases. This causes a decrease in the tendency to attract the electrons, hence electronegativity decreases. ये पूरा लॉजिक आपको समझना है बच्चों, सिर्फ इतना याद रखो, ग्रुप में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज होगी, ठीक है। आगे बढ़ो, question number eight. How does the electronic configuration of an atom relate to its position in the modern periodic table? Electronic configuration का मॉडर्न पीरियोडिक टेबल से क्या लेना देना है, बताओ बताओ। बहुत ज्यादा, बहुत जरूरी, बहुत इंपॉर्टेंट रिश्ता है इनका। तो कैसे है, क्यों है, बता दिया जाए आपको बच्चों।
हमारे जो ग्रुप्स होते हैं उनका जो आउटर मोस्ट शेल होता है एलिमेंट्स का, उन सभी में आउटर मोस्ट शेल की जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है सेम होती है, तभी तो वैलेंसी सेम होती है, हाँ या ना। यही बात हमें यहाँ ठीक है डिटेल में ठीक से समझानी होगी कि मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में atoms with similar electronic configurations are placed in a column in the same group. यही बात यहाँ लिखनी है। ग्रुप में क्या होगा, number of valence electrons in the outermost shell are same and hence valency will be same, valence electrons will be same. बड़ा आसान था ये तो। अगला सवाल question number 9। In the modern periodic table, calcium is surrounded by elements with atomic numbers 12, 19, 21 and 38. Calcium के आर पार एलिमेंट्स है 12, 19, 21 और 38। इन सभी एलिमेंट्स के एटॉमिक नंबर दे दिए गए। हमें करना क्या है, which of these have physical and chemical properties resembling to calcium. इनमें से कैल्शियम से सिमिलर कौन सा है ये बताना अपने को। बहुत आसान है बच्चों। फर्स्ट 20 एलिमेंट्स में कैल्शियम की पोजीशन बता दो, बता दो, आंसर आ जाएगा आपको। कैल्शियम की पोजीशन का अगर हम जिक्र करेंगे बच्चों तो हमें अच्छे से याद होना चाहिए कि कैल्शियम का जो एटॉमिक नंबर होता है वो होता है, बताओ, 12। क्या होगा बच्चों, 12 होगा। तो 12 एटॉमिक नंबर होगा। कौन सा एलिमेंट है जिसका इसके साथ सिमिलर है, वैलेंसी 2 होनी चाहिए, ठीक है। इन सभी की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अपने को बनानी है, ठीक है। 12, 19, 21, 38, 12, 19, 21। पहले इनकी बना लेते हैं, 2, 8, 2, ठीक है। वैलेंसी इलेक्ट्रॉन सेम होने चाहिए, साफ नजर आ रहा है बेटा, ये तो ऑड नंबर्स हैं तो हो ही नहीं सकता 2, है ना। यहाँ पर 38, ये तो बहुत लंबा चला जाएगा, बहुत दूर चला जाएगा, फिर भी साफ नजर आ रहा है, पहले ही हमें 2 फर्स्ट में ही दिख गया। कैल्शियम की वैलेंसी भी 2 है और इसकी जिस एलिमेंट की वैलेंसी 12, नंबर 12 है उसकी भी वैलेंसी 2 है, हाँ है ना। I hope there is no confusion. The element with atomic number 12, calcium की वैलेंसी प्लस टू है, किसी और एलिमेंट की प्लस टू है, हाँ है, जिसका एटॉमिक नंबर 12 होगा, बस खत्म कहानी, हाँ है ना। कौन सा एलिमेंट है जिसका एटॉमिक नंबर 12 है? मैग्नीशियम। क्या है बच्चों? मैग्नीशियम। याद रहेगी ना ये बात, आसान था सवाल। चलिए फिर 10वें सवाल की ओर बढ़ते हैं और ये क्वेश्चन मुश्किल तो नहीं पर आसान भी नहीं, थियरी याद करनी पड़ेगी। सवाल देख लेते हैं, पता चल जाएगा आपको थियरी याद है कि नहीं। Compare and contrast the arrangement of elements in Mendeleev's periodic table and modern periodic table. बड़ा काम है ये, मेंडलीव का सारा काम, हेनरी मोस्ले का सारा काम, उनके जो पीरियोडिक टेबल्स है उनमें फर्क बताना है, कंपेयर करके बताना है बच्चों। डिफरेंसेस फॉर्म में ये आंसर लिखना होगा और 4 या 5 मार्क्स में ये क्वेश्चन आपके आ सकता है, तो बहुत जरूरी है ये।
कैसे लिखना है, क्या लिखना है बता दूं। सबसे पहले अरेंजमेंट कैसे होगी। मेंडलीव में तो बच्चों एटॉमिक मास के बेसिस पे हुई थी, पर हमारे मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में एटॉमिक नंबर के बेसिस पे, यही बात लिख देंगे हम। Number of periods, number of groups बता दो कितने कितने हैं। हमारे मेंडलीव में कम थे, सात ही ग्रुप थे, छह पीरियड थे, छह रोज थे, पर मॉडर्न में अठारह ग्रुप और सात पीरियड। अगला डिफरेंस क्या होगा? Elements having similar properties were placed directly under one another, directly उनको एक के नीचे एक रख दिया था, पर यहाँ पर वैलेंस शेल के हिसाब से आउटरमोस्ट शेल में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ये सारी चीजें देखते हुए, उनके प्रेजेंस को समझते हुए फिर उन्हें अरेंज किया गया था सेम ग्रुप में, है ना। बात सही है, ये पते की है। चलिए अगला, पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन बता ही नहीं पाए वो, पर यहाँ पर मॉडर्न में हाइड्रोजन का पोजीशन साफ साफ फिक्स कर दिया गया above all the alkali metals. Moving on, यहाँ पर मेटल्स और नॉन मेटल्स की पोजीशनिंग में कोई फर्क नहीं था, बट यहाँ पर साफ साफ left hand side metals, right hand side non metals, ये बताया गया। मेटलॉइड्स कहाँ थे? बीच में थे, ये डिफरेंस बताया गया बच्चों। सो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हमने काफी सारी चीजें सीखी हैं। एक सवाल और रह गया, शगुन का ग्यारह नंबर कर ले, चलिए कर लेते हैं। Okay, eleventh question, an element of group 17 has atomic number 17. Examine if this element have metallic properties or not. सत्रह नंबर है एटॉमिक नंबर, उसमें मेटालिक प्रॉपर्टीज होंगी या नहीं, बताइए, सोचिए, आसान है मुश्किल है। जल्दी से इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन two eight seven seven, seventeenth group है बच्चों ये, तो सेवनटीन्थ ग्रुप है हमारा हैलोजन्स, मतलब नॉन मेटल्स, तो मेटालिक कैरेक्टर तो हो ही नहीं सकता, नॉन मेटालिक कैरेक्टर होगा इसमें। बस यही बात हमें बतानी है बच्चों कि element in group seventeen of the periodic table की वैलेंस में जो इलेक्ट्रॉन्स है, वैलेंस शेल में जो होंगे वो होंगे वन। ओके, वैलेंसी वन है, number of electrons present in the outermost shell are seven. Clear ये बात? सो, इसमें प्रॉपर्टीज होंगी नॉन मेटालिक, मेटालिक होने का तो चांस ही नहीं है। सो, स्टूडेंट्स, हमने शुरुआत में जिन प्रॉपर्टीज का जिक्र किया था, अंत में हमें ये पता चला कि हमें केमिकल रिएक्टिविटी भी पता होनी चाहिए। क्या पता होनी चाहिए? केमिकल रिएक्टिविटी भी, मेटालिक कैरेक्टर भी, नॉन मेटालिक कैरेक्टर भी। सो, जितनी प्रॉपर्टीज पता होंगी उतना आसान होगा क्वेश्चंस को आंसर करना, हाँ या ना? पीरियोडिक टेबल से जितनी दोस्ती कर लेंगे सवाल के जवाब देना उतना ही आसान हो जाएगा, हाँ या ना? सो, बच्चों, officially board examination point of view में जो कुछ भी आना है वो सिलेबस बच्चों आज मैंने कंप्लीट कर दिया है। कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स के डिलीटेड पोर्शन के इंटरेस्टिंग लेक्चर्स आपको जरूर मिलेंगे, but coming to the board examination point of view the syllabus is completed students. Periodic table को डिटेल में मैंने समझा दिया है और हमने सवाल भी कर दिए हैं। History of modern periodic table पे क्वेश्चंस मैंने आपको साथ में लेक्चर के साथ करवा दिए थे, होमवर्क भी दे दिया था, याद है ना? अब हमने NCERT के क्वेश्चंस उन topics पे कर लिए, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल पे कर लिए जिसमें से सवाल आ सकते हैं। बच्चों बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी है, एक एक सवाल आपको खुद करना है, दिमाग चलाना है, ठीक है। आंसर्स आपको यहाँ पे PW app पे तो मिल ही जाएंगे, नोट्स आपको प्रोवाइड हो जाएगी। तो मेरे प्यारे बच्चों, गलती नहीं है करनी, मेहनत खूब है करनी, और हम सब मिलकर बेहतरीन रिजल्ट लाने वाले हैं। We are going to give our best, achieve the best result. So मेहनत करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए और हार मत मानिएगा। हर एग्जाम को बेस्ट वे में अटेम्प्ट करेंगे मिलके हम सब, ठीक है। So take care all of you, all the very best.
पढ़ाई करते रहें, ऑल द वेरी बेस्ट।